कि नमस्कार दोस्तों अभी नंदन करता हूं हमारे जैवी एंस एभी मेंग सिंपल की इस चैनल में दोस्तों आज पे इस वीडियो लेजन में मैं आपके साथ वन लाइनर पॉइंट डिसकस करने वाला हूं वन लाइनर पॉइंट यानि कि अपने जो एवी एम का जो चारो मॉडियोल है ठीक है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट लाइनर पॉइंट है जिसको मैं आपको कुछ से नहीं आनसर पॉइंट में समझाने वाला हूं दोस्तों तो इससे फायदा यह होगा कि कुछ पॉइंट ज इसको मैं दोस्तों आपके साथ सेयर करूंगा तो आप उसे ध्यान से सुनिए यदि हो सकता है तो नोट्स भी बना ले और यदि नोट्स नहीं बना सकते हैं तो उस वीडियो को ज्यादा स्पीड पर दिदेख सकते हैं और अपने कंसर्ट को क्लियर कर सकते हैं चलिए दोस् मैं चाहिए किफेक्टर को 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 कि एफेक्ट करते हैं तो सबसे पहला जो फैक्टर है वह है पॉलिसी अब गॉर्मेंट छीक है चलिए उसके बाद दूसरा फैक्टर है दोस्तों वह है टेक्नोलोजिकल चैंज टेक्नो लॉजिकल चेंज उसके बाद तीसरा जो फैक्टर है दोस्तों वह है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ठीक है अब लोग डिटेल में नहीं जाएंगे कि कैसे एफेक्ट करता है उतार डिटेल में नहीं जाएंगे लेकिन आपको पता हुआ चाहिए कि हाँ सप्लाइगर ए क्या है कि जब हमारा डिमांड कर्व का स्लोप ठीक है हम बात कर रहे हैं डिमांड कर्व का ठीक है तो डिमांड कर्व का स्लोप जो होता है वह क्या होता है दोस्तों वह डॉनवार्ड होता है इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब हुआ इसका मतलब हुआ आप जैसे स्लोप द पर रहा है आप जैसे यहाँ दिखे आप यहां जा रहे हैं तो प्राइस बर रहा है तो कॉंटिटी डिमान्ट चाहिए चलिए इसका क्या ईसको पता होगा चलिए उसके बाद तीसरा पॉइंट है इंफ़्लेशन से रेटेट आप बाफ से सकता है कि क्या मतलब है थीक है तो जैंब मों बात करते हैं को इंप्रेशन कई तुस्थे करते हैं क्या करते हैं क्मिर ओंवर का फ्लेशन होगा आगे बनालो sog注意 आपको यह सबसेग्पॉर्टेंट है कि जो बॉण्ड का प्राईस और यह लिए हम बात करें कर्यंट इंट्रेस्स रेट का थीक वह हमारा किरंट इंट्रेस्स रेट है तो यह इन्वर्सली रेलेटेर होता है आप देख सकते हैं यह सिंबॉल का मतलब इंवर्स ते ठीक है और यह किसके एकॉर्डिंग है यह है जे एम कीइंज के काउडिंग तो जे एम कीइंज के डेफिशन कहता है कि बॉन्ट का प्राइस और करेंट इंट्रेस रेट आपस में इनवर्सली रिलेटेटट है उसके बाद दोस्तों एक और demand curve होता है और एक हमारा supply curve होता है ठीक है तो आप जानते हैं कि demand curve supply curve होता है दोस्तों तो हीक्स और हैंसन ने हीक्स और हैंसन ने यह बताया कि जिस point पे हमारा demand curve और supply curve intersect करता है उस point को दोस्तों हम लोग क्या करते हैं उस point को हम लोग करते हैं equilibrium point करते हैं तो दोस्तों मैं आपको दिखा दिखा देता हूं कि डिमांड कर वर सप्लाइब कैसा दिखता है देखिए कि यह आई एस और बात हो रहा है ठीक है तो ऐसा है कि ग्राफ में यदि मैं सो करूं तो यह हमारा होता है यहां पर प्राइस दिखा दीचे और यहां पर इंकम जो करते हैं तो हीक्स एंथन के दौरण के दौरा कंसेट कहा गया वह यही था इसको खाते हैं यहां कि को सा रेट आएगा इंकलोइब्रियम रेट आफ इंट्रेस्ट तो हिक्स हैं आप समझ गया चलिए आगे देखते हैं आइरवी याइ मोनिटरी पॉलिसी के दौरा मौannel कि क्या करती है मोनिटरी पॉलिसी की दौरा रपी टौरा रबी-ट करती है और एदáng देगा कम City को पहला चीज ए आप और वोह हैं मने सब्लाइक को ओसके बाद जो निक से रली यख 501 को दिनomena ड। तिसके बाद दोस्तों, निच पॉइंट को देखते हैं हम लोग, निच पॉइंट है दोस्तों, कि bank क्या करती है cash with RBI maintain करती है किसके साथ RBI के साथ क्या maintain करती है cash maintain करती है और यह किसका percentage होता है यह percentage होता है NDTL का NDTL क्या होता है net demand and time liability इसके बारे मतावने सब्सक्राइब आपको आफमा point है दोस्तों यदि SLR को bank SLR बढ़ेगा ठीक है SLR यदि हमारा बढ़ेगा या change करेंगे यदि SLR को हम change कर रहे हैं दोस्तों तो क्या होगा RBI जो है credit expansion कर सकती है RBI क्या कर सकती है बढ़ा सकती है या घटा सकती है किसको credit को credit expansion अब कैसे होता है इता डिटेल में हम लोग अपने वीडियो लेशन में चलिए उसके बाद दोस्तों हम लोग यदि सैंप्लिंग पर आए तो सैंप्लिंग में आपको पता है एक होता है systematic sampling क्या होता है दोस्तों systematic sampling systematic sampling में क्या होता है दोस्तों कि यदि मान लीजी कि हर एक 10 नमर को आप पिक कर रहे है ठीक है आपके पास एक दो तीन चार पांच छे साथ आर नौदस आप तीसरा नमर को पिक करें यह पहला तीसरा हुआ फिर यह हुआ फिर यह हुआ तो ऐसा sampling जिसमें आप प्रतिक तीसरे नमर को आप सेलेक्ट कर रहे हैं किसे हम लोग क्या करता है एक सिस्टेमेटिक सेंपलीन करते हैं ठीक है चलिए आप हम बात करते हैं स्टैंडर्ड एरर ऑफ द्वी इसका पाता है इसका फामला को पता है सिग्मा पॉर्ट एंड चलिए एन क्या है एन नमबर आप सैंपल्स और सिग्मा क्या है हमारा स्टेंडर्ड डेविशन उसके बाद दोस्तों जो हमारा नैशनल इसन्सिटूट और पर्सनल मेनेजमेंट यह कहां सिचिटेट है यह कोलकता में सिचिटेट है इसके हम लोग नाइपीम भी करते हैं इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं जोब अनालेसिस की ट्वेल्ट नमबर पॉइंट हमारा जॉब अनालेसिस तो देखिए जॉब अनालेसिस का तीन पार्ट होता है यह सब पाइंट काप़ी इनपोटेट और आपसे credit कि до जोब ठीन पर्इंट एक हे चंने हैं हेमारा जौन है और दूसरा है दुस्तो हमारण जाव एवैलिएशन और अवा देसरा दुस्तों मेरा जौन स्पेसिफिकेशन है कि जोब अलेसिस का तीन पार्ट आपको बताना चाहिए उसके पर एटिचूट का भी तीन पार्ट होता है एक होता है एक होता है मारे तीन बेसिक इस सब्सक्राइब करता है तो पहला थेका अएटिचूट करता है तु आ यह यह तीनों कौन करता है यह तीनों कान करता है यह तीनों पॉह discuss एटिचूट करता है हमारे workplace पे चलिए पंद्रम पॉइंट देखते हैं लोकोस आफ कंट्रोल से रेटेट पॉइंट है इंडिविजूल का अपना बिलीव होता है कि जो उसके लाइफ में हो रहा है उसके लिए कौन जिम्बेवार है तो उसे कहते हैं लोकोस आफ कंट्रोल त द्धान दीजेगा हम बात कर रहे हैं आ कि अमि rises का और टीकल टो अंड利 ningúnतिकल थियोरी किस अरी लिए फ्लोडियन कंसर्फ क्या करता आ है इसमें तीन चीजा यह टाएं एक होता है वाम सब्वर्क अब इअ और दोस्तो तीस इसरा होता है मारा Будऌन से तो तो साइपो एनेटिकल थिओरी यह तीनों कंसेप्ट पे बेश्ट है चलिए यह सुलर पॉइंट हम लोग देख किया काफी इंपॉइंट है आगे देखते हैं लोग सेवेंटिंध पॉइंट पर आते हैं दोस्तों राइट है मिस्फियर की बात करें अपने बेश्ट ब्र होना ठीक है उसके लबाव क्रीटिव होना इमोशनल होना थीक है तो यह सभी चीज हमारे ब्रेइन को कौन कंड्रोल करता तो रायट है स्वेर कंड्रोल करता है जॉब हमारा अठार्मा पॉइंट है vasya eto job condition के बादर हमको पता अना चाहिए इसका मतलब क्या हुआ कि आपको तो आपको प्लानिंग भी करना है और साथे साथ आपको क्या करना है कंट्रोलिंग पावर भी दिया गया है ट्रिक मीच करनाई करना है अब क्रना करना सब्रेशल सकता हमाई आपको क्या एक इसा च्राय तो कि इसके लिए कि इतना होता है तो दोस्तों कभी तभी को सब्सक्राइब को पता होना चाहिए ठीक है चलिए कॉंसोल बारे में आपका परपेच्वीटी कितना हुआ आपका बॉंद प्राइस कितना होगा तो यह दोनों से जरूर देख जाएगा किसले बार कॉंसोल बॉंद से ठीक है और कॉंसोल बार के बार में चलिए आगे बरते हम लोग्यां सिंकिंग फंड के बारे में समझे एक होता है मारा सिंकिंग फंड इससे कुछन की बार बार ha basically यह अचेफार कारती है तो companies संट करती एंट करती है तोग्यां कोeren कटी को यह कंपनी तो बिस क्या है कि कंपनी को यृडफ का payment करना है कि यह कंपनी को पक्राश्य LGBT है ठीक है तो यहां बॉंड का पेमेंट करना है तो कंपनी करती है इसे हम लोग करते हैं सिंकिंग चलिए था हमारा 20 पॉइंट का आगे बड़ते हैं 21st पॉइंट के बाद आते हैं तो यह हमारा एक चाहिए सेंट्रल लिमिट थुरम क्यों आपको जानकारी होना कोई परता यदि सेंपल साइज ज्यादा है ग्यान दिजेगा सेंपल साइज मोर है मोर मतलब के लिए टरे थन थि ठर्टी है तो उस केस में हमारा सेंपल का में सेंपल का मीन वह और बॉप tutorials का मीन क्या होगा बराबर होगा इसी Ha одно तो हम फायदा उठाते हैं ठीक है यानि ऐसे भी कर सकते हैं कि sampling distribution जो है normal हो जाएगा जब sample size बढ़ेगा ज्यान रहेगा sample size जादा है तभी central limit theorem को apply कर सकते हैं ठीक है चलिए उसके बाद दोस्तों next point पे आते हैं एक है हमारा scatter method देखे correlation मालें जी कि हमारे पास जो variables है ठीक है variables के बीच में correlation को study करना है तो correlation को study करने के लिए हमारे पास non mathematical method available है पहला को कहते हैं हम लोग scatter diagram scatter diagram के बारे मैंने डिटेल में discussion किया है और दोस्तों दूसरा method इस हम लोग कहते ग्राफिक method ग्राफिक method को भी मैंने सब्सक्राइब के बीच में correlation establish करने का कौन तरीका है तो पहला तरीका बताईगा कि पहला तरीका है हमारे पास scatter diagram का दूसरा तरीका हमारे पास graphic method का चलिए आगे बढ़ते हैं अगला point है कि देखे दो दो रेग्रेशन लाइन हो ठीक है दो रेग्रेशन लाइन कि जितना भी जितना धूरी पर रहेगा डिस्टेंस यदि बढ़ेगा दो रेशन लाइन के बीच का दिस्टेंस यदि बढ़ता है तो हम कहते हैं कि correlation लेश्ट डिग्री का है लेश्ट डिग्री आफ और रिलेशन यह एक point था उसका ध्यान में रख सकते हैं वैसे पुछे का कम चांस इसको पूछने का ठीक है वैसे ध्यान में रख सकते हैं चलिए उसके बाद दोस्तों आपको पता है कि इन्वेंट्री टर्न आवर रेश्य कि इसलिए तो देखें इंवेंट्री टर्न आवर रिस्यों जितना होगा इसका मतलब है क्या है कि आपका सेल जो है higher है ठीक है ऐपका higher है चलिए ध्यान रखेगा फिर नेक्ट कई आते हैं हां बैंक गारंटी जो bg होता है उसका maximum विसूर कितना होता है 10 years होता है यह ज़या कि थिए इससे के आलो Girल गोगा उसके बाद दोस्तों उसका दी या टब्स दी नेस्यों क्या होगा हाई होगा ठीक है उसके बाद प्रचिस perhaps आटेश्चाहक कि आपको पता है एक या MPBF मैक्सिम्ट बैंक पैना ठीक है MPBF जो असेस्मेंट है तो वह सौब्वेर इंडस्ट्री या सीजनल इंडस्ट्री इस इंट्राइस्ट्रॉच्टर को क्या जाता है तो उसे लोग कहते हैं कैस बजट मैथन्ट क्या कहते हैं कैस बजट में चलिए उसके बाद दोस्तों मैं आपको इंटर्ण लेट अफ इंटर्ण आयर आर के बार में बॉंड इंवेशन टॉप्विंगों ने बताया है ध्यान देगा यह कंसेट काफी इंपॉर्टेट है कोई ही प्रोजेक्ट है आपकी पास क्या है प्रोजेक्ट है कोई लिए यह कंसेट पता है कहां यह होता है जब आपको मान लीजे दो प्रोजेक्ट देते और आपको चाटना रहे कि आयार रहे आपको जो चूश करना रहे कि कौन सा ज्यादा एक्सेटेबल है आप आप शका लेंगे आयर कैसे निकाला लेंगे आपने बान इंवेश्म आप सब्सक्राइब में बताया है इंटर्न डिट अब रिटर्ड ठीक है तो आयार आप निकालिए और देखिए कि कॉस्ट आप चैटल से वह ज्यादा है या नहीं यह ज्यादा है तो आप उससे एक्सेप्ट करेंगे ठीक है चलिए 29 नमर को देखते हैं देखिए यदि हम बात करें ठीक है यह हम बात करें होम लुंकी है ऐ मैं आपको पता होना च्याहिए इसका जो पेश्यों को जोता है की शोटे कुक्स का तो ilma ou इसके बाद दोस्तों next point है हमारा 30 number point bank का जो lean होता है दोस्तों bank का जो lean होता है उसे हम लोग general lean करते हैं 31st number point है दोस्तों हमारा कि ROC क्या करते है ROC मतलब registration of charge with registrar of the company ठीक है तो ये company की duty होती है कि charge को register किया जाए ROC के पास लेकिन किते दिनों में तो 30 दिनों में documentation के बाद यहां से पुसन बन जगता है इसलिए मैं आपको समझार मैं फिर से repeat करों इस point को देखिए यदि ROC मतलब के मतलब है ROC का मतलब है register of company ठीक है तो company के क्या duty है company के duty है कि यदि charge को register करना है ROC के साथ कितने documentation के 30 दिनों के अंदर ठीक है यह बात करें तो दोस्तों commercial paper का कभी-कभी face value पूछ लाजाता है तो commercial paper का face value याद रखेगा 5 lakh होता है एंड इस multiple होता है ठीक है यह commercial paper के बारे में बात हो रहा है चलिए आपको पता है 33 नमर पॉइंट पे 33 नमर पॉइंट पे हम बात करता है export credit का export credit के बारे में देखे आपको पता है pre shipment और post shipment credit होता है तो यह priority sector कभ लाएगा यह पूछा जारा है कुछ न्यीए export credit छिसके अंदर दो पार्ट होता है pre shipment finance और post shipment finance यह priority sector के अंदर कभ आएगा उसका मैं कन्दिशन आपको बता रहा हूं ठीक है देखिए subject to sanction limit of 40 crore per borrower तो देखिए condition क्या है कि यह दी sanction limit जो है पर borrower ठीक है 40 crore है ठीक है तो यह हमारा priority sector के अंदर आता है यह clear हो गया चलिए उसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं WCG working capital gap ठीक है working capital gap क्या होता है दोस्तों current asset current liability को हम लोग करते हैं working capital gap लेकिन देखियां देखिए करेंट liability में से क्या minus करना है bank borrowing को ठीक है बैंक को तब हमारा WCG निकलता है चलिए उसके बाद दोस्तों यदि हम बात करें service sector की तो हमारे economy में service sector को tertiary sector कहा गया है agriculture को primary sector कहा गया है और industry को secondary sector कहा गया लिए पता ही आपको चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं business cycle को तो business cycle को economic cycle भी कहते हैं इसके अंदर चार faces होते हैं कौन-कौन से होते हैं एक बार देख लिए बूम recession और दोस्तों रिसेशन को हम लोग क्राइस भी करते हैं यहां से recovery है ठीक है तो यह चार्ट प्रेश है हमारा प्रेश साइकल का क्योंकि आपको ध्यान रखना है अच्छा नेक्स पॉइंट है दोस्तों मैं narrow money के बारें बात करते हैं किसके बारें बात करते हैं narrow money तो मैं आपको कभी मौडूल A कई मौडूल B कई मौडूल C कई मौडूल D में लिएक चल रहा हूं तो नेरो मनी में क्या होता है कि जो public के पास currency है वो आप लेंगे ठीक है उसमें आप क्या करेंगे जो हमारा bank के पास demand deposit है वो लेंगे ठीक है उसके बाद आप क्या लेंगे उसमें order deposit with RBI लेंगे चलिए यह आपको तीन चिलना है जब आप नेरो मनी को calculate करेंगे तो नेक्स point है हमारा least square method ठीक है तो least square method का कहां यूज है यूज है यूज कहां पर दोस्तों जब हम किसी ट्रेंड को टाइम स्टीज में मेजर कर रहे होते हैं इसके अंदर graphic आता है semi average आता है moving average आता है तो वहां पर हम लों least square method करते हैं मैंने क्या बताया पहला बताया है मैंने graphic semi average आता है moving average आता है तो यह सब चीज़ी आता है तो हम उनके किसका use करते हैं दोस्तों नेक्स point हमारा 39 number point है अब क्या धान रखना है कि the 25 का अध्यक्राइब स्टैटिफाइब सैंप्लिंग क्या होता है कि जो भी group है जैसी group है यह group है यह group के अंदर भी elements होँगे उसके अंदर variation होगा ठीक है जैसे यह triangle है यह square है यह circle तो ग्रूप के अंदर वैलिशन होता है तहीं होता है इसमें कि तो बेन ग्रूप इंधिन ग्रूप है सब्सक्रण किरिये के तो इसम्हें है कि ब hidden चलिये टो फिरीर सकत्ससाथ में ग्रूप है मुथां छुट सश्छिरू mensen वहीं है कि यह इंधिन सपर कि स्माल बैसे विबिन इट्सेल्फ इरी तो इसमें देखिये स्मॉल बैसे सविदे इसल्फ और क्लस्टर सेंपलिंग रिम्स मेंें दोश्तों वे इत्यमें इत्सक्ति आपने रिटा था सम्झाय था कि अपिसम दो सामज्ञ के कीस में क्लस्टर सेंप्लिंग और स्ट्रेटिफाइट सेंप्लिंग के बात करें तो जैसे माल लीजे कि स्ट्राइट का मतलब क्या होता है जैसे माल लीजे कि हमारे पास होमोजीनिटी विदिन सब ग्रूप ठीक है सब ग्रूप के अंदर क्या रहेगा होमोजीनिटी रहेगा जैसे एक यह ग्रूप है और एक यह ग्रूप है तो इसके अंदर मालेजे केवल और केवल हम सू कर रहे हैं इसके अंदर मालेजे केवल और केवल एपल है ठीक है और इस होता है crypto ठीक है ऐसे को यह क्लेस्टर में क्या होता है कि यह भी गूरुप है इसमें एपल हिए इसमें बनाना χरिट ठीक है तो यहां प्रडी क्या है कि यहां पी दीखें यहां पर हαι कि सब ми इango जाएए यहां होता है सैंप्लिंग और मां इसके बाद दोस्टों हम लोग नेक्ट पॉंट की बारें बात करने हैं यह होता है है लkalot क्या है दोस्तों सब्सक्राइक के देंडेंसी है किirse K hope करते हैं कि वह एकस्टम को एंफ्रेंस करें तो किसी बी um aí का कुछ ट्रेट होता है या कुछ एक न होती है नोश्तों तो हमसे क्या कर रहे हैं यसे डियर धिर किया करें एक सया करें मिल्हेंट करें कर हां तो थैंस या कर रहे हैं Tell experience पॉइंट पर आते हैं तो फॉरीटू नमर पॉइंट पर देखिए आपके मैंने बताया था कि चांजेक्ष्टन अनालिसिस जो होता है दोस्तों तो उसमें कौन सबसे सबसे मौश डिजारेबल है तो मौश डिजारेबल है आयम ओके यू आर ओके ठीक है यह हमारा सबसे मौश डिजारेबल है आयम ओके यू आरोके टानेशन अनालिसिस में चलिए नेक्स देखते हैं हम लोग नेक्स है दोस्तों M.B.O. M.B.O. होता है मैनेजमेंट बाइ अब्जेक्टिव तो क्या होता है जब सौट टर्म गोल को सेट किया जाए सेट कर रहे हैं और साथ-साथ कौन सेट कर रहे हैं इंप्लॉई यह दुनों मिलकर सेट करते हैं सौट टर्म गोल को तो इसे हम लोग करते हैं मैनेजमेंट बाइब ऑप्सेक्टिव यह सब काफी इंपोर्टेंट कंसेप्ट है दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आपने ज है जानना है तो मेरे जहारी सरकलली में मॉडूल सी के प्रेलिस में जहारी सरकलल में चले यह मैंने ट्रिक से पूरा सचे समझाय आए दोस्तों अब जाकर देख लिए उसके अवा पिर आता है दोस्तों सेफटी नीट्स उसके सोशल नीट्स उसके सेल्फ एस्टीम और लास्ट में आता है सेल्फ एक्ट्राइजिशन नीट्स यह आपको पता होना चाहिए कौन-कौन से नीट्स है ठीक है क्या होता है कि लोको साब कंट्रोल में क्या होता है कि अपना बिलीफ कि अपने लाइफ में जो भी हो रहा है उसके लिए कौन-responsive उसे लोको सब कंट्रोल करते हैं चलिए नेक्स्ट पॉइंट नमर्पॉइंट को देखते हैं हम लोग फोटी नमर्पॉइंट एंदर अंदर एक डर है कि उसको बाहर बेजे जाएगा या उसके जिमेबारी है वह घट जाएगी तो इसी ज़िए रोल इरोजन कि अबेन इस पॉइंट पॉइंट में किया है कि डिग्री फिडवेक टेचनिक कि इस लाय करें हम लोग डिग्री मैं कि फीडव्या Ugh के टेक्निद तो दीडी फिग्री फिल्वैक टेक्निक क्या है दोस्तों किसे समझिए बिदीफremme तो पर्फॉर्मेंस डाटा को कर रहे हैं हर एक ग्रूप से यह होता है और एक होता है एक होता है तो यसमें क्या है यह बेसिकली एक एक अप्रेजल मेथड है इसको मुलगत है assessment center method अब दताइए एक और concept बहुत important है यादि मान लिए ये कोई goods है कोई commodity है ठीक है कोई commodity है उसका क्या होगा price बर गया तो उसके substitute goods का price क्या affect परेगा बताइए उसका substitute goods है उसका price क्या होगा बताइए दोस्तों उसका ये price बर जाएगा ठीक है demand slope के बारे में तो मैंने आप पता ही दिया ठीक है तो ये तो होई गया revenue deficit भारत में आप से पुछे revenue deficit कैसा है तो आप बताएंगे कि वो negative है revenue deficit कैसा है हमारे भारत में negative है दोस्तों FR PM का पुलफा में आप याद रखेंगे FR हम बात कर रहे है FR PM का तो fiscal responsibility and budget management act ठीक है तो basically act है इसके अवरे में हम लोग detail discussion किये वह है FR PM का फॉर्फा में fiscal responsibility and budget management act ठीक है चलिए एक होता है दोस्तों call risk call risk के आपको पता होना चाहिए देखिए क्या है कि जो हमारा contingent liability होता है उसका जो crystallization होता है उसे हम लोग कहते है call risk तो क्या होगा crystallization crystallization of contingent liability ठीक है तो contingent liability यह दी crystallize होगा उसे कहते हैं हम लोग call risk ठीक है दोस्तों दोस्तों आप मेरे telegram channel के साथ जूर जाएए मैं आपको discussion में दे रहा हूँ वहाँ पे मैं कुछ important points आपके साथ डिसकस करता हूँ तो call risk आपका समझ में आ गया चली आगे next point पर आते हैं हम लोग 55th number point पर आते हैं हां जो हमारा interest risk interest rate risk है दोस्तों यह हमारा market risk का type है किसका type है market risk का type है यह आपको पता होना है interest rate risk is a type of market risk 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 ठीक है उसके बाद दोस्तों हम लोग capital deficit की बाने बात करें revenue deficit भारत में क्या है negative है लेकिन यदि हम बात करें capital deficit की तो capital deficit होता क्या आपको पता और चाहिए ना ठीक है इब हम लोग डिसकस किये वह हैं capital deficit भारत में क्या है positive है ठीक है चलिए तो उसके बाद हम बात करते है CRAR CRAR के बारे आपको पता है CRAR क्या होता है CRAR होता है capital to risk with asset ratio उसके दूस्तों बात करते हैं net worth तो किसी भी individual का जो net worth होता है उसके अंदर क्या होता है वह basically क्या होता है कि उसका asset ले लो और उसका liability ले लो दुनों को subject कर दो तो आपको मिल जाएगा net worth किसी भी individual का ठीक है red flag account का जो concept है वह किससे related है बात कि और RFA होता है red flag account यह related है हमारा fraud risk control से किसे related है fraud risk control चली यह आपको पता है अच्छा एक और point है काफी important point है इससे ध्यान दिजेगा जो हमारा long term provision है जो क्या है long term provision तो दोस्तों long term provision होता है हमारे balance sheet में वह किसका part होता है वह part होता है हमारा non current liability का ठीक है मतलब non current current liability मतलब जिसका वैसा level वैसा लैबल वैसा लैबल डिसकोज हम लोग 12 महिने के अंदर कर सकते हैं लेकिन यहां पर क्या है non current liability का part होता हमारा balance sheet में यह पुछा जाता है question कि long term provision किसका part होता है तो आप यहां नखिएगा non current liability का part होता है दोस्तों inventory norms को prescribe क्या गया था अलग-अलग industries के दौरा तो यह तंडन कमीटी के बारा आपको पता होना चाहिए तो तंडन कमीटी ने क्या बताया कि inventory norms inventory norms को बताया था अलग-अलग industries के लिए कि चलिए उसके बाद में नेक्स पॉइंट की बात करते हैं दोस्तों नेक्स पॉइंट में आपको क्या बताया कि आप दिखिए ल्सी जानते है ना letter of credit तो letter of credit customer कितना आपस्टेंडिंग है एक समय पे कितना letter of credit आपस्टेंडिंग है किन बातों पे निर्भर करेगा तो यह डिपेंड करेगा जो कितनी letter of credit आपस्टेंडिंग है वह पहला डिपंड करेगा किस पे लिए टाइंप terminar करेगा उसके दूसरा इसके पूछा जाता है यह आपको पता होना चाहिए उसके दोस्तों नायक कमिटी रिकमेंडेसन के दोरह क्या कहा गया कि वर्किंग क्यापिल रिक्वार्ट इस्टूमीट बैंक और बाइंक और इस तो यह देखें का फॉर इस्टूमन का रेसियो होता है चलिए अब करते हैं यह दोस्तों एक तो हमारा होता है और अपरेटिंग कोस्त दूसरा होता है नेगेटिव केरी और एकांट अप सीरा टेनर प्रिमियूम मार्जिन कॉस्ट ऑफ फंड हां और दोस्तों क्रेट कंट्रोल मोनिट्रिंग को लोग लोग मेकेनिजम भी कहते हैं तो यह स दोस्तों कुछ फार्मिलेस को देखते हैं लोग कि दोस्तों फार्मिले में सबसे देखिए आपको सबसे पहले में बताता हूं कि एक आपको वाइट्यम का फार्मला को याद नहीं था यह वाइट्यम एल टो मैचुरिटी होता है सीप्लस एफ माइनस भी अपने सबस्क्राइब सके बाद मेरा फास को यह पहल गता है इसमें सी क्या है तुमें अपब सी वठारता हं सी है दोस्तों प्राइमेंट एक टूक तैटीगया थों में एक एक है arrow this value अधिक क्या है इसमें दोस्तों पी है हमारा प्राइस कि अधिए क्या है मारा यायर मेशुरीटी कि थोह तो यह आपका वाई अधियां का प्रॉमिला है सी प्लस एप मैनस पी अपॉन एंप अप्लस पी अपॉन तू चलिए तो यह सब एक component आप ध्यान रखेंगे से आप ytm आसानी से निकाल सकते हैं उसके बाद दोस्तों next important formula है वो है हमारा debt equity ratio का इसे हम लोग DR करते हैं तो DR में क्या करते हैं total liability को नमें लिखते हैं और total liquidity को नमें लिखते हैं डिनोमेटर में ठीक है हम लोग DR निकाल लेता है चलिए उसके बाद दोस्तों यह यह हम बात करें theory of लर्निनग की बात करते हैं कि यह थोरी ऑफ लर्नि का तीन पार्ट है थीन दूपैल क्षया है मेकनिस्ट मैकनिस्टिक उसके बाद है मर और ऑजनुटिव ग Hakoda ये कोंगे它 ओडंटके ओड्रेगाअ ed sciences दोस्तों कुछ balance sheet से related कुछ ratio को सबसे पहले हमारा current ratio current ratio क्या होता है current asset upon current liability यह पहला point है उसके बाद दोस्तों है हमारा acid test ratio यह हम लोग quick ratio भी कहते हैं qr कहते हैं तो यह होता है हमारा quick asset upon current liability यह quick asset को further लिखें तो current asset minus inventory ठीक inventory को छोड़ देजे पॉन current liability हो जाता है चलिए इसके बाद तीसरा point है आपका NWC networking capital यह होता है current asset minus current liability इसे हम लोग net worth भी कहते हैं ठीक है यदि हम लोग बात करें WCG working capital gap की तो यह होता है current asset minus current liability minus यह bracket है minus borrowing ठीक है चलिए इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं next point के तो यह ध्यान दीजेगा यह जो borrowing है ना यह bank borrowing है जो के cash credit के form में होता है यह किसके form में हो सकता है आपका cash credit के form में हो सकता है ओके दोस्तों हम लोग बात करते हैं MPBF MPBF क्या है MPBF maximum permissable bank finance तो tundent committee आपको मैंने बताया है कि tundent committee का method one है method one का बात करें तो वह कहता है WCG minus 25% of WCG ठीक है और यदि हम tundent committee method two की बात करें तो वह कहता है WCG यह भी WCG है लेकिन 25% जो minus करते है ना वो current asset का होता है ठीक है CA का होता है तो यह आंतर समझे यहां पे है WCG minus 25% और WCG यह आपको MPBF देगा लेकिन यहां पे हम लोग current asset को minus करते हैं năm soggy method में तो यह दोनों चीज़ आपको पता हमानी चाहिए ठीक है तो यही मान लिजी कि आपको मैध के पास दोไ blame toast मेध agree method one है तो method one से यहीड आपको current ratio निकालने पूछा जाहा हम थीक है method one से लेकिन यदि method 2 की बात करें method 2 से यदि current ratio निकालने के आ जाए तो दिखिए current asset तो लिखना ही है उपर लेकिन नीचे में क्या लिखेंगे MPBF लिखेंगे और MPBF second method के निचा ठीक है प्लस trade creditor लिखेंगे ठीक है और प्लस क्या लिखेंगे order current liability तो यह दो method आपको पता होना चाहिए current कैसे हम लोगे इस दुनों method से current ratio को निकालते हैं अब दोस्तों यदि हम बात करें working capital ratio की ठीक है WCR working capital ratio working capital ratio तो वह भी होता है current asset upon current liability ठीक है आएगा cash आएगा ठीक है उसके बाद दोस्तों आपका आएगा inventory आएगा उसके बाद दोस्तों आपका order current asset आएगा या और दोस्तों इसमें आएगा securities marketable securities चली तो working capital का assessment के लिए operating cycle method है टंडन committee method है MPBF method है cash budget method है ठीक है turn over method है यह सभी के सभी आप आपके पास method है उसके बाद दोस्तों मैं आपको कुछ important formula रिकाल करता हूं present value निकालने का formula है P upon R 1 plus R to the power T minus 1 upon 1 plus R to the power T ठीक है यह present value का formula है ठीक है discount factor यदे निकालना है आपको क्या निकालना है discount factor उसके लिए formula है 1 upon 1 plus R to the power T या N भी कहते हैं कर यह N भी लिख सकते हैं T भी लिख सकते हैं N होता है number of years R होता है यहाँ पर rate ठीक है यहाँ पर कभी यह देखेगा है small में लिखा जाता है small में भी आप लिख सकते हैं दोस्तों उसके बाद दोस्तों bond price निकालने का formula आपको पता होना थे काफी important है यह बहुत important formula है 1 plus R whole to the power T इसको मैंने अपने वीडियो लेशन में भी समझा है मैं फिर से बता रहा हूँ coupon under bracket 1 plus R whole to the power T minus 1 upon R plus face value ठीक है इससे हम लोग क्या कर सकते हैं bond price को निकाल सकते हैं चलिए तो यह आपका bond price से rated formula हो गया चलिए उसके बाद दोस्तो मैं आपसे बात करो personality के बारे में एक होता है type A personality ठीक है यह आपका module C से topic है और एक होता है एक होता है हमारा type B personality तो type A जो होता है न हो restless होता है और type B जो होता है वो क्या होता है मैं झाinação जो होता है वह इंप्संट होता है दिसे नाम से ट्रेंस है तो इंपैसेंट होगा ऊच्?, अukा अथ i Premiere मिर्ट उस्टों वह क्या होगा वह दोस्तों वह म्य वह रिल रिलिफ्षेंड होगा लेकिन टाइब टाइप ए जो है वो क्या है दोस्तों है तो कुल मिलाकर आप देखें तो टाइब परस्टनालिटी वह ज्यादा फैबरेबल है कंपेर टू टाइप पर्जनालेटी त्योंकि टाइप में रेस्लेस हुआ इंपैसेंट हुआ यह सभी के सभी कुछ करें कुछ अभगुन है ठीक है दोस्तों आपको प्रेटी सेक्टर एडवांस का टार्गेट बता होना चाहिए क्योंकि वहां से कोशन कभी पूछ लिए आत इस इसका फाला पता होना चाहिए वन प्लस आर्वल्ट दे पावर एंड टू दे पावर एंड मैंनस वन ठीक है तो यहां पेग मिस्टेक है यह जो होता है यह वैं इस पी नहीं होता है वन प्लस और मैं फिट से एसे रिकुट कर रहा हूं वन प्लस और वाएं ओल्टू दे पावर एंड माइनस वन ठीक है इससे हम लोग क्या करता है अफेक्टिव रेट ऑफ इंट्रेस को कल्कुलेट करते हैं दोस्तों मैं आपको कॉंसोल बांड की बार में बता दूं क्योंकि मैंने बदा हूं कॉंसोल बांड इसा बांड होता है इसका डर निकालना निकांने कहा जाये तो होता है एपोन आठ क्या होता है मारा एपोन आर होता है क्यों हुआ ये आपकरण क्रेंटा होरूय होता है तो इसको अधैसे हटी ना होता है तो कि दिखे इसक Ale ओपन गौपन ओगे इन्टू, coupon upon coupon upon r into 1-1 upon 1 plus r hold to the power t, ठीक है, t और प्लस phase value upon phase value upon 1 plus r hold to the power t, ठीक है, और यह इसमें, यह होता है हमारा, किसका, bond price टाफ़ा मेला, किसका प्रैस का होता है, bond price का, तो दिखिये, जो हमारा इस case में क्या है, है कि dart bestמצ ना कुषैंण्य कोई कूपन मिलता ही नहीं है तो कूपन नहीं था लिए तो इसलिए बसता है के बलबह एंट ठीन तो इस लिए होता है की क्रह्ण टीए पान र को ड्रय इंद क्वेल को इसलिए छोब कूपन खशोब होता है क्या होता है मारा looking will All एक थिक तो इस कारण से के वल को बसता है तो यहां रखेगा आपसे बॉंड प्रैस निकाल लेकिना यह पूछ ना यह क्या है यहां पे क्यांट को अपना इसको ब्राइज इलास्टिस सिटी और प्राइज इलास्टिस सिटी किसी बॉंड प्राइज इलास्टिस टी का फामला देखिए नम्रेटर में लिखता है परसंटेज चैंज परसेंटेजेंज इन कॉन्टिटी सप्लाई और दिनोमेडर में लिखते हैं परसेंटेजेंज इन प्राइस ठीक है तो ये दोनों का रेशिव होता है मारा प्राइज लासपूसुल्स किसका होता है दूस्तों प्राइज लासटियो और सप्लाई यहां देखिए आप एक चीर कि यहां भी supply लिखा गया है तो इसलिए supply है कि दिमांड लिख लिख जाते हैं ठीक है चलिए उसके बाद दोस्तों गटारल को पता है तो इगो स्टेट में कितना तरग होता है तीन तरग होता है यह ही इंपोर्टेंट है जब जब भी हमारा सप्लाई सेड्यूल है सप्लाई सेड्यूल जब भी हमारा राइट वार्ट सीप्ट होता है तो सप्लाई सेड्यूल को आप जानते हैं कि यह हमारा पॉस्टिव कर होता है तो मतलब क्या हो रहा है कि सप्लाई बर रहा है ठीक है सप्लाई बर रहा है और यह सप् चाहिए क्या होना हên क्या है यह इंप्टन सेफ्ट है देख यह होता है ऐसा इकृट सब्लेइब इतर्फियर करता ही नहीं है किसी भी डिशिजन लिक्रीइब कमन क couch, 4 वी इन ट्राव नहीं नो इंटर्फेरंस उसे हम लोग कहते हैं लेजस्फियर एकनोमी चीक है अच्छा एक है दोस्तों गौर्मेंट अपिंडिया का कंट्रैक्शन पॉलिसी और एक है मारा एक है एक स्पेंशन पॉलिसी तो मैं सौफ मैं संप्ल सब्दों में आपको समझा दो कि आपने कौन सा पॉलिसी लाया था तो पॉलिसी और दोस्तों पॉलिसी में समझना है तो मेरे इस वीडियो में चले जाएं है को तो समझाय है को यह होता है में आपको जो message structure होता है वो क्यों क्या होता है अपना why होता है अच्छा दोस्तों उसके वाद आपको मैंने बताया है कि working capital assessment में एक method है जिसे हम लोग कहते है turn over method क्या है turn over method पता है ना आपको तो आपसे पुछा पुछा जाता है turn over method में हम लोग limit कितना सेंग संग करते हैं तो limit जो होता है हमारा turn over method का होता है 20 परसेंट तो 20 परसेंट किसका तो 20 परसेंट और प्रजेक्ट टरन आवर तो जो भी प्रजेक्ट टरन आवर है उसका क्या है 20 परसेंट हम लोग limit संग्संग करते हैं ठीक है तो यह आपको clear हो गया चलिए उसका दोस्तों एक gross investment अहां यह important इसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मला है परिसेवल पूर्स के वाड़न आपको पता है चलिए इसके बाद दोस्तों सिंप्लेक्स मैथर्ड में मैंने समझाया है और उसके बाद आपको मैंने बताया है 360-deread feedback को soft skill आता है उसमें balance of treatment मैंने आपको समझाया है हां एक और है दोस्तों एक और concept है एफार पीम act ठीक है तो एफार पीम एक में question पुझा जाता है कि एफार बीम एक जो है वो किन के दौरा दिया गया थो यह सर्मा याद रखेगा है ठीक है और अडल्ट होते हैं दोस्तों उनके लिए क्या रखेगा एडल्ट के लिए रखेगा एंड्रोगोगी इसके बाद दोस्तों आपको जो ध्यान रखना है जो इन रखना है वह यह है दोस्तों एक तो आपको स्ट्राइब स्टेंडडियों करते हैं स्ट्राइब सेमला पाता हना क्यों भी स्ट्राइब ऑफोन सिग्सपा चाहिए यह दो Caleb दोस्तों आपको अर्ड-इस एसका मतलब रखे किया होब फड़क्त इन्वर्सलिक ठीक है यहर्शक पताऊना चाहिए है करता है यहां एक यह इंपोर्टेंट है हिंदू रेट आप ग्रोथ यह मैंने अपको एपने वीडियो में समझाया है और कितना परसेंट है तो याद रखेगा 3.5 परसेंट है हिंदू हिंदू रेट आप ग्रोथ में इस पूछा जाए कि हमारे बिजनेस साइगल में कौन सा ऐसा फीस जहां पर अनिम्प्लॉइमट जो है वाइड स्पीड ऊगा तो याद रखेंगा रिजास में होता है ठीक है यह किस फेस में होता है हमलोग क्लाइशन पर वहता है कि हां एक रिशो याद रख लिजिए आप इन्वैंटरिटर्ण थरनौ रिशो क्या नाम है in अब को बताया था कि ऐसा शुल भी आपको मिले तो इन omit me ऊपो क्या टिरमेटर में आपको लिखना है average inventory चक्पार में आपको क्या नीकालना है दोस्तों यदि माल लिए कोसर में आपको निकालने पूछा जाए तो पहला स्टेप क्या किजिएगा पहला स्टेप में आप मीन निकाल लिजिए ठीक है मीन कैसे निकालता है तो जैसे माल लिजिए कि आपके पास वैल्यू है सभी को जोड दीजिए और क्या किजिए एन से डिवाइट कर दीजिए यह स्टेप टू में क्या करेंगे आप स्टेप टू में आप स्टेंडर डेविस से निकालेंगे इसके अंदर ऐसे आप निकाल सकते हैं तो ठीए डीए आपने एकस बार निकाला न अ ठीख है आपने एकस बार निकाला तो सभी को मानेस करते साइं या एकशबार आब या इन बार कर से शेथ T긴़न वार टो अन बार मारा टू ठीक ऐसे करके आप सब का मार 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 निकालना आपको अपॉन क्या कर लेजिए एक बार निकाल लीजिए ठीक है तो हमारा कोफिशंट अब जाएगा एक पार्टिकुलर डाटा के लिए ऐसे निकालते हैं तो दोस्तों यह सब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको ध्यान रखनी है एक है दोस्तों हमारा एसेट टॉर्णावर इस यह क्या होता है इस में लिखते है नेट सिल आपन लिखते है average total से इस प्रकार से हम लोग HEY निकालते है अगलोग है कि Lap cafe यह प्लानिग इंप्लिमेंटिंग और मरा मैं ओधियान पर याइब स्टेडी किया कभी-कभी आप से यह माई निकालना पूछेगा तो इतना इतना कंसेप्ट काफी है एसे आप लोग बारबार रिवाईज करें तो आपका कज़र प्लियर होगा तो आज करें वीडियो में इतना ही रखते हैं मिलते हम लोग ने इस वीडियो में धन्यवाद करें करें करें